बोलिए सतगुरुदेव की SahibBandgi. ये सब साधन से ना होई, ये सब साधन से ना होई, तुम्हारी कृपा पाए कोई कोई। और साहब कह रहे हैं, अदा कर खुद खजाने से, छुड़ा ले अपने बंदे। हम सब देख रहे हैं भक्ति क्षेत्र में बड़ी विविधता है। कोई सांख्य योग का महात्म बता रहा है, कोई क्रिया योग का, कोई प्राणा योग का, और हर एक आदमी जिस भी मत को फॉलो कर रहा है उस पर अरूढ़ है, उस पर दृढ़ है। ब्रह्मानंद जी भी कह रहे हैं, नाना पंथ जगत में निज निज गुण गावे, सबका सार बताकर गुरु मार्ग लाए। कुछ लोग फिर तप के लिए किसी एकांत स्थान को ढूंढते हैं, कुछ सांख्य योग की तरफ चले जाते हैं। आज मैं इस पर भी बात करूंगा थोड़ी। मैं एक बात कहना चाहता हूं, जिनसे सुमरण घर में न बने, तिनसे बन जाए कहूं न बने। तो बंधु, थोड़ा सांख्य योग पर भी बात करेंगे। यहां साहब सब पर अपेक्ष करके एक बात कह रहे हैं, कोई कहे तब बस की ना। कुछ लोग कह रहे हैं परमात्मा को तप से प्राप्त किया जा सकता है, कोई कहे योग आदि ना। कुछ लोग कह रहे हैं कि हम परमात्मा की प्राप्ति योग की शक्ति के द्वारा कर सकते हैं। पर यहां साहब एक तंज कस रहे हैं।
अदा कर खुद खजाने से छुड़ा ले अपने बंदे को। सांख्य योग में विचारशील है, ये तो सबके अंदर है, लेकिन आदमी स्थिर नहीं रह पाता है। आगे साहब एक बात बड़े स्पष्ट रूप से बोल रहे हैं और इसको गोस्वामी जी ने रामायण में इसकी पुष्टि की। ये सब साधन से ना हुई, ये सब साधना से नहीं हो सकता है। तुम्हारी कृपा पाए कोई कोई। कह रहे भाई ये साधन से नहीं हो सकता। बड़ी स्पष्ट बात कह रहे हैं, कितने तपसी तप कर डाले, काया डाली गारा। आखिर में साहब एक संकेत कर रहे हैं, बची हो एक उपाय, आप, आप सिर्फ एक ही उपाय से बच सकते हैं, सार नाम को उपाय के। ये परम पुरुष की बात, उस अगम देश की बात, सार शब्द की बात, पूर्ण सदगुरु की बात लोग नकल कर रहे हैं पूरी। ये सब पूरा फार्मूला साहब का है, रीमेक है ये, रूपांतरित करके लोग बात कर रहे हैं। नाम से ही बच सकते, बाकी कोई उपाय नहीं। इसकी पुष्टि तो सभी संतों ने की। रविदास महाराज जी कह रहे हैं, सतयुग सत त्रेता तप है, द्वापर पूजा सार, कली में ये सब ना बने, कली केवल नाम आधार। सेम बात तो साहब से पौने दो सौ साल बाद में आए हैं गोस्वामी तुलसीदास। उत्तरकांड का अगर आप अध्ययन करेंगे तो बिल्कुल साहब अंदर नजर आ जाएगा। सभी मत मतांतरों के धर्म शास्त्रों का अवलोकन करेंगे तो साहब नजर आएगा। कली में केवल नाम आधार, केवल नाम। और साहब क्या बोल रहे हैं? बची हो एक उपाय, सार नाम को उपाय के। मैं सांख्य योग पर बोलूंगा, मैं किसी का खंडन नहीं कर रहा, पर ये सब साधन से ना होई।
ये सब साधन से ना होई, तुम्हारी कृपा पाए कोई कोई। दूसरा कह रहे हैं, अदा कर खुद खजाने से। वाह भाई, अदा कर खुद खजाने से छुड़ा ले अपने बंदे को। सांख्य योग की तरफ भी नजर डालते हैं और कुछ बाह्य सरगुण निर्गुण भक्ति में उलझे हैं। आप देख रहे हैं सब कुछ, आपको समझ में आ रहा होगा। ये केवल ब्रह्म के उत्पाती। मैं अक्सर एक बात बोल रहा हूं, उस पर गंभीरता से चिंतन करना। आजकल ट्रेंड किस चीज का चल रहा है वो सुनना। आजकल न तो सांख्य योग पर कोई आदमी चल रहा है, न तो सरगुण भक्ति पर चल रहा है, तो न निर्गुण पर चल रहा है। नहीं चल रहा है फिर क्या कर रहा है आजकल आदमी? किस चीज का ट्रेंड है, किस चीज का जोर है? तमोगुणी भक्ति। अगर आप अपने आसपास में दृष्टिपात करेंगे तो सब लोग टोने टोटके, जादू झड़ी, जंत्र मंत्र, भूत प्रेत, आबे बाबे, पीर बाबा, फलाना जगह, इसमें उलझे हैं। सरगुण भक्ति भी नाम मात्र के लिए है, निर्गुण भक्ति भी नाम मात्र के लिए है। और इस ता-, तामस भक्ति करने का क्या प्रभाव पड़ा वो सोचें। भारत एक शाकाहारी और ऋषि मुनियों का देश है। अभी भारत में 90% से भी ऊपर लोग मांसाहार का सेवन कर रहे हैं। साहब ने बड़ा साफ साफ कहा है, जस आहार तस व्यवहार, जैसा मनुष्य आहार लेगा वैसा व्यवहार बनेगा। तय। आप देखो, शराब पिए तो बुद्धि अलग हो जाती है, जूस पिए तो शीतलता लगती है, दूध पिया तो ऊर्जा मिलती है, पिया तो तीनों चीज ना। इसलिए लोगों का खान पान भी बहुत दूषित हो गया और पाप बढ़ गया। तामस भक्ति में आदमी पाप पुण्य नहीं सोचता है। इस तरह से आज आदमी अगर कोई भक्ति का ट्रेंड है तो वो है टोना टोटका, पीर बाबा, आ बाबा, फलाना ढिकाना, ये है। आदमी इसमें उलझ गया है।
और ये बात तो वासुदेव कृष्ण ने अर्जुन से भी कही है। हे अर्जुन, तू अन्य भक्तियाँ, तामस भक्ति मत कर, ये मोक्ष दैनी नहीं है। तुम समस्त चीजों को त्याग कर केवल मुझमें समा। मुझे अब मैं सांख्य योग बतलाऊं, योग अष्टांग के लक्षण देख लो। एक एक के चार चार लक्षण, जो जाने सो होए लक्षण। यों तो कह लक्षण बत्तीसी, Ashtang Yog में एक ही दीसी। Ashtang Yog सांख्य जो जाने और लक्षण बत्तीस पहचाने। प्रथम योग ज्ञान बखाना। लेकिन आप रुक सोचिए, ये सब चीजें इंसान के अंदर हैं, पर जब आदमी अनुचित करता है तो ज्ञान लोप हो जाता है। आदमी में विचार भी है, लेकिन जब कोई ऐसा अनिष्टकारी कार्य करता है विचार लोप हो जाता है। मैंने Ashtang Yog का मैं निंदा नहीं कर रहा हूं, ये तो अच्छी चीजें हैं, पर इन पर आदमी चल नहीं पाता है। प्रथम योग ज्ञान है भाई, कहते सुख परम पद पाइए। साहब कह रहे हैं बड़े बड़े धुरंधरों का मौका आने पर ज्ञान गुम हो गया। कपिल मुनि का संयम ही गुम हो गया, साधक था। सांख्य योग को स्थापित करने वाले ऋषि मुनियों की भी हम हालत देख रहे हैं। अब यहां कह रहे हैं इससे भैया दूसरा विचार, दूसरा योग है विचार। ये बड़ी अच्छी चीज है, लेकिन पराशर ऋषि जब एक हजार साल तप करके आया तो एक हरिजन कन्या से गलत कर बैठा, विचार ही कहाँ गुम हो गया और तप नाश कर दिया, विचार गुम हो गया। इसका मतलब है हमारे अंदर कुछ ऐसी ताकतें बैठी हैं जो मौके पर हम सबका दिमाग भ्रमित कर देती है।
तीसरा योग विवेक है। हम तो कह रहे हैं भाई ये तो जैसे सीढ़ी पर चढ़ने के लिए पायदान बने हैं, ये ज्ञान विचार वैराग्य आदि ये तो आवश्यक है, <coughs> लेकिन अंदर जो दुश्मन बैठे हैं वो प्रबल हैं, वो ताकतवर हैं, वो इन चीजों पर चलने नहीं देते। चौथा योग शील। शील वो है जो शील आदमी है, कभी किसी को दुख नहीं देता है, अपमान नहीं करता है, वाणी उसकी बहुत उत्तम होती है, ये अच्छी चीज है। यहाँ साहब ने भी ये बात बोली है, धर्मदास को एक वाणी में साहब साफ बोल रहे हैं, शक्ति बिना नहीं पंथ चलाया। हे धर्मदास, शक्ति के बिना पंथ नहीं चलेगा। तो धर्मदास ने पूछा कौन सी शक्ति, कैसी शक्ति? कह रहे हैं पुरुष शक्ति जब आन समाई तब नहीं रोके काल कसाई। जब परम पुरुष की शक्ति आ जाती है तब काल फिर नहीं रोक सकता है। धर्मदास बड़े खुश हुए, बोला मुझे परम पुरुष की शक्तियां तो बताओ। पुरुष शक्ति खोडस है भाई। अब साहब कह रहे हैं ये पुरुष शक्ति सोलह है। सत्य, ज्ञान, विचार, वैराग्य, प्रेम, आनंद, मित्रासनता, वैराग्य, शील, विवेक आदि ये सोलह शक्तियां हैं। जब गुरु कृपा करता है ये जगह देता है। मिट्टी में तो भाई सोलह सिक्सटी एलिमेंट्स कंटेन है, दिखते नहीं है, परिशोधित। इसलिए गुरु जब नाम देता है ये शक्तियां जगाता है। आप देख सकते हैं पहले आपका मन बहुत उदंड था, मन जो चाहता था वो सब काम कराता था। आप में विचार भी था पर नहीं चल पाते थे आप। आप में उस समय विवेक भी था पर आप उसका अनुकरण नहीं कर पाते थे। अब आप देखिए नाम प्राप्ति के बाद में आपके अंदर एक ताकत आई कि ना आई है। बस अपने दिल से जानिए, मेरे दिल की बात। अगर आप बदल गए तो ये बदलाव आया। पहले मन आपको जिस धारा में चाहता था बहा कर ले जाता था, लेकिन नाम होए तो मात न भाई। मैं यहाँ इन गुणों का अपमान नहीं कर रहा हूँ, पर मैंने उदाहरण दिया कि हमारे पूर्व ऋषि मुनि इतना घोर तप किए, विचार ज्ञान पर चले नहीं चल सके।
कहे कबीर बिना नाम सोनी शरीर। नानक देव जी ने फरमाया, ऐसे नहीं फरमाया, कूप नीर बिना, धरती मेह बिना, जैसे मंदिर नाम बिन सोना, तस प्राणी सतनाम बिना। तो जब सभी चीज, एक चीज पकड़ी, सब चीज आ जाएगी, सब चीज आ जाएगी आपके पास। आज के युग में जितना मनुष्य का पतन हुआ है, इतना पतन कभी भी नहीं हुआ। भाई भाई से चल कर रहा है, धोखाधड़ी कितनी चल रही है, धोखे को तो लोगों ने बिजनेस बना रखी है। थोड़ा टाइम हम पीछे चलते हैं, हमारे बड़े बुजुर्गों को देखा, क्या लोग थे, क्या ईमानदारी थी, किसी को दुख नहीं देते थे, किसी को परेशान नहीं करते थे, कोई पाप कर्म नहीं करते थे। जल्दी जल्दी बदलाव आ गया। पर दुनिया के लोगों के बीच में आप अपने आप को सबसे अलग महसूस करते होंगे। वो क्यों? वो शक्ति आप में आन समाई। पुरुष शक्ति जब आन समाई तब नहीं रोके काल कसाई, फिर उसका बल नहीं चलता है। मैं आमतौर पर एक प्रसंग उठाता हूं। हम अध्यात्म शक्तियां गुरुजनों, गुरु अध्यात्म शक्ति का केंद्र है। आप देखो, हवाई जहाज चल रहे हैं पानी में, पानी में आदमी की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, दिमाग घूमता है समुद्र में। मैंने समुद्र की यात्रा भी की है, इसलिए उसे किनारे पर जितनी भी चीजें हैं घूमती नजर आती है। तो हवाई जहाज जो है ऊपर जाने के बाद दिशा का भास नहीं होता है, नेविगेटर लगे हैं, वो उसे दिशा बताते जाते हैं और उनका पूरा संबंध सैटेलाइट से है। हम एक वैज्ञानिक युग में आप देख रहे हैं सैटेलाइट के फोन भी है, आतंकवादी सैटेलाइट के फोन रखते हैं। बड़ी बड़ी जो एजेंसियां हैं जासूसी की, उनके पास भी सैटेलाइट के फोन है। वो नेविगेट करता जाता है, उसमें नेविगेटर्स है। अगर वो बंद हो जाए तो पानी के जहाज में आदमी गुम हो जाएगा। मैं उदाहरण देता हूं, करोड़ों अरबों साल हुए सृष्टि बने, और अमेरिका का तो पता 400 साल पहले ही चला है, वहाँ कुछ नहीं था, आदमी कभी गया नहीं था। वजह, ब्रिटेन से न्यूयॉर्क का फासला करीब 8000 किलोमीटर है। कोई जहाज़ इतना गहराई में नहीं जाता था, नेविगेटर नहीं होता था। लेकिन बड़ी कोशिश के बाद करोड़ों अरबों साल हुए दुनिया बने, इस धरती का मनुष्य अमेरिका नहीं पहुँचा था, कुछ नहीं था वहाँ। वहाँ दस ग्यारह इंसान थे सिर्फ़, वो भी पार्श्विक थे। कोलंबस फ़र्स्ट वहाँ गया है। अभी तो कोई भी देखो पूरा व्यापार चल रहा है, क्योंकि सैटेलाइट से नेविगेटर मिल गया तो दिशा मिलती है। आप सोचे अरबों साल हो गए मनुष्य धरती का, हम सब पृथ्वी के लोग हैं, अमेरिका नहीं जा सकते थे। बीच में पैसिफिक सी है, अटलांटा अटलांटिक का सागर है, उसको आठ हज़ार किलोमीटर उसमें आदमी जाता ही नहीं था डर से, पता ही नहीं चलता था, फिर दिशा भ्रमित हो जाता था। तो बंधुओं, इस तरह आपके पास नामदान के बाद एक नेविगेटर है, वो आपको दिशा देता है क्या सही है क्या गलत। आप हो वही। अंधेरे में आदमी को संशय और ठोकने लगती है, लेकिन जब टार्च हाथ में आ गई ना तो अंधेरा अंधेरे को चीरती है। इसी तरह नाम बहुत बड़ी ताकत है। आप खुद देखो, आप खुद देखो कि नाम की प्राप्ति के बाद आपके जीवन में कितना बड़ा बदलाव आया है। काग पलट हंसा कर देना, ऐसा नाम सतगुरु में दीना। तो बंधु, वो नाम कोई साधारण चीज नहीं है। नाम बिना मूर्ख सो कहिए, नाम बिना पापी सो लहिए, ऊंच वही जो नाम है जाना, बिना नाम सब नीच पैमाना। इस तरह से नाम के बाद एक ऊर्जा मिलती है आपको, ठीक है। कहे कबीर नाम बिना सुनी शरीर, बस अपना सुरती आप संभालना। हमारे यहाँ योग सुरत योग है, Ashtang Yog का मैं खंडन नहीं कर रहा हूँ। ये तो वैसे भी इंसान के अंदर है, लेकिन जो अंदर रहने वाली ताकत है प्रबल है, इन सबको बहा देती है।
पर नाम के बाद वो ताकत दब जाती है। ठीक वैसे ही। नाम होए तो मात नवावे, ना तो ये मन बाँध न चाहे। इसलिए सुमरण भी करते चलना। आप नियम का पालन करना। साहब ने भूमिका बताई है आपकी भी। सत्य नाम निज औषधि। सत्य नाम निज औषधि सदगुरु दई बताए। औषध ले रूपत रहे ताकि वेदन जाए। और कोशिश करना। एक जीव को भक्ति दिलाए सो तो कोट गौ फल पावे। किसी को भक्ति में जोड़ना बहुत बड़ी बात है। इसलिए स्वयं भक्ति करो, लोगों को भक्ति में जोड़ने का प्रयास करो। समय हो रहा है, मैं कल पुनः हाजिर हो जाऊँगा। अभी SahibBandgi.